हेलो दोस्तों, S.k electronics_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, ओल्ड इज़ गोल्ड चार्जर है जो कि बैटरी चार्ज करता है। दोस्तों जो इसके सौ निगेटिव पॉजिटिव वाले टर्मिनल हैं वो पीछे की साइड दिए हुए हैं, जो कि हमारा स्टेबलाइज़र की तरह दे रखा है। तो राइट साइड वाला पॉजिटिव है और लेफ्ट साइड वाला निगेटिव है इसका। तो भाई इसमें समस्या क्या है, जो कस्टमर मेरे पास लेके आया है, इसमें उन्होंने कहा है एक तो इसमें रेगुलेटर जो आप इसमें रोटरी होती है वो इसका पता नहीं। दोस्तों ये है इसका आउटपुट वाला, ये स्टेबलाइज़र की तरह बना रखा है, बट ये चार्जर है गाइस, ठीक है। इसमें सबसे पहले तो कमी है कि इसमें रोटरी काम नहीं कर रही। रोटरी काम कहाँ से करे जब कनेक्शन नहीं है। तो गाइस इसमें कुछ ये डायोड लगे हुए हैं, देखिए डायोड भी सही डायरेक्शन में लगे हुए हैं और इसके एक दो वायर वगैरह भी टूटे हुए हैं। तो गाइस इसको हमें कम्प्लीटली रिपेयर करना है, सब कुछ ठीक करना है इसका ए टू जेड बिल्कुल क्लियर। ये है गाइस देखिए इसकी रोटरी जाला वगैरह भी लग चुका है, इसके सभी तार वगैरह भी टूटे हुए हैं। तो इसके तार जोड़ेंगे इसके ट्रांसफार्मर में से हम, तो इसके ट्रांसफार्मर के सभी तार भी जोड़ेंगे और मेन लाइन के तार भी जोड़ेंगे, सभी तार जोड़ जाड़ के आपको दिखाएंगे कि कैसे वर्क करता है या कैसे नहीं, जो भी इसके तार वगैरह सब कुछ कंप्लीट इसको रिपेयर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना ना, लास्ट में मैं कुछ पॉइंट्स भी बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं देखना चाहते तो कोई बात नहीं, तो मैं इसलिए आपको चाहता हूं कि आप प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें। आप अगर नए मैकेनिक्स हो तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। दोस्तों हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। दोस्तों करते हैं वीडियो को शुरू। देखिए सबसे पहले तो गाइस यहाँ पे ये ट्रांसफार्मर ही उल्टा लगा हुआ है, कहीं ये उसने कई जगह दिखा चुका, उसने उल्टा सीधा बांध के दे दिया, पर लेकिन ये अब यहाँ पे आया बिल्कुल ढंग से तरीके से रिपेयर होके जाएगा। सबसे पहले तो गाइस हमें ट्रांसफार्मर ओपन करना होगा, इसके सभी पेच वगैरह जितने भी लगे हुए हैं वे हमें खोल लेने होंगे। तो दोस्तों इसके जितने भी पेच हैं हमें वो खोलने के बाद इसको जो रोटरी की तरफ है ये बारीक वाले वायर रखने हैं और जो पीछे की तरफ है ये मोटे वाले वायर रखने हैं। देखिए सेकेंडरी सेक्शन में गाइस इसके दो वायर निकल रहे हैं जो कि हमारी बैटरी के लिए हैं। दोस्तों चार्जर में रोटरी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गाइस ये रोटरी एम्पेयर सेट करती है कि एक एम्पेयर, तीन एम्पेयर, चार एम्पेयर, दस एम्पेयर, पंद्रह एम्पेयर कितने देने हैं। रोटरी गाइस इसमें हमारी दो तरह की होती है, आठ टोटल नौ पिन वाली और पाँच पिन वाली। तो गाइस इसमें जो है हमारी चार पिन की है और जिसमें ट्रांसफार्मर लगा हुआ है नए वर्जन का लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर नए वर्जन में पता कैसे लगेगा, उसके हमारे प्राइमरी में टोटल हमारे नौ वायर होंगे। अगर हमारे प्राइमरी में पाँच वायर हैं तो हमारे वो हमारा ओल्ड मॉडल है। तो गाइस देखिए यहाँ पे एक तो ये ग्राउंड वो लगा है जो इसका कॉमन वायर है माइनस, देखिए ये अंदर की तरफ ये जिस पे ग्राउंड मतलब ग्राउंड कह लो या माइनस कह लो या कॉमन वायर कह लो या इसे न्यूट्रल कह लो, जैसे ठंडा कह लो। तो ये और ये जो मेरे हाथ में अब वायर है ये है फर्स्ट सबसे पहला। तो इसमें कर क्या रखा है, एक तो सबसे पहला वायर लगा रखा है और सबसे लास्ट वाला। तो गाइस ये कनेक्शन का तरीका गलत है।
क्योंकि चार्जिंग वगैरह का कुछ भी नहीं इसमें पता लगने का। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे रूटरी में। अब हमारे पास रूटरी तो है पाँच पिन वाली और ये वायर आ रहे हैं टोटल हमारे कितने हो गए? आठ। अब इनके कनेक्शन कैसे करने हैं ज़रा मैं आपको समझाता हूँ। मुझे सब पता है क्योंकि हमने चार रोटरी, चार पिन वाली यानी कि पाँच पिन वाली बोलते हैं इसको। गाइस वैसे जो पाँचवीं पिन होती है वो कॉमन होती है, जो सभी स्टेप पे एक दौर से स्टेप लगाती है, मतलब टच करती है पिनों को। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे टोटल वायर जो है हमारे आठ बैठ रहे हैं। नौवा वाला वायर हमारा वो अलग है, उसको छोड़ देना। देखिए थर्ड थर्ड वाला ये नहीं है, थर्ड ये बैठ रहा है, फोर्थ ये, फिफ्थ ये और सिक्स्थ ये और सेवन्थ ये, एट्थ ये, ये नंबर वाइज से बैठ रहे हैं गाइस। अब हमें इनके कनेक्शन कैसे करने हैं इस, और हमारे पास रोटरी हमारी पाँच वायर की और हमारे पास है आठ वायर टोटल। पांचवा तो दोस्तों इसमें जो होता है वो कॉमन होता है, जो मेन लाइन का आता है, मेन लाइन के जो मेन लीड से जो एक वायर आती है, यानी जो चटकनी से आएगी वो इसमें अलग लगेगी। तो गाइस इधर से हम इनकी काउंट करेंगे। देखिए दो इधर, दो ये वायर, दो ये वायर और दो ये वायर, टोटली आठ वायर हैं। अब हमें इनमें करना कैसे है, इनके कनेक्शन कैसे करने हैं, ज़रा मैं आपको समझा देता हूँ। पहले इनके वायर सभी के आठों के आठों वायर या आपको वन बाई एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक वायर को छील सकते हो, या आप आठ के आठ छील लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब छीलना कैसे है, इनके ऊपर के पॉलिश उतारनी है, तोड़ना वोड़ना नहीं है, इनके ऊपर से पॉलिश उतारनी है, जितनी इन पर पॉलिश लगी है सभी वायर पे से। चलो मैं गाइस ये काम कर लेता हूँ पहले, फिर मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो करता हूँ थोड़ा पॉज। तो गाइस मैंने देखिए ये सभी वायर के पॉलिश उतार ली है, टोटल ये आठ वायर हैं। अब मैं आपको ज़रा इनका समझाता हूँ आपको कैसे करने हैं कनेक्शन। आठ वा आठ पिन वाली यानी कि नौ पिन वाली बोलते हैं इसे, उसमें तो वन बाय वन सभी कर सकते थे। हमारे पास है फ़िलहाल चार पिन वाली यानी कि जिसे पाँच पिन वाली बोलते हैं। तो अब हमें ये इनका कनेक्शन क्या देखिए पिन नंबर फर्स्ट है, फिर सेकंड है, सेकंड को छोड़ दीजिए, थर्ड को पकड़ लीजिए, ठीक है, थर्ड पकड़िया, फिर हमने फोर्थ को छोड़ देना है, फिर फिफ्थ पकड़ना है, ये फोर्थ है, इसको भी पीछे छोड़ देना है, फिफ्थ पकड़ना है, फिर हमें सिक्स्थ छोड़ देना है इसमें, सिक्स्थ वाला, ठीक है, फिर सेवन्थ वाला पकड़ना है। तो एट हमारा खाली रहेगा और वो हमारा लगा हुआ है नौवा। तो अब हमारे टोटल चार वायर आ गए। एक एक वायर एक दस पॉइंट बढ़ाता है वोल्टेज, यानी कि जीरो पॉइंट दस वोल्टेज बढ़ाता है। तो अब हमारा अगर हम इस पे बात करें एक छोड़ के एक, तो हमारा जीरो पॉइंट बीस बढ़ाएगा, तो एक पॉइंट में हमारे बीस वोल्टेज बढ़ेंगे। तो अब गाइस ये जो हमारे पीछे के जो मैंने चार वायर छुड़वाए, इन पे टेप लगा के आपको नीचे की तरफ मोड़ के छोड़ देना है, यानी कि अब इन वाले वायर का हमारा कोई काम नहीं है। अगर हमारी रूटरी होती आठ पिन यानी कि नौ पिन वाली, तो उसमें हमारे टोटल के टोटल आठ वायर लग जाते। तो अब हमें ये चारों पाँचों जो ये चार तार बचे हैं हमारे, इनको हमें नीचे कर देना है। गाइस मैंने कनेक्शन कैसे समझा रहा हूँ मैं आपको। पहला लिया, दूसरे को छोड़ दिया, तीसरा लिया, चौथे को छोड़ दिया, पांचवा लिया, छठे को छोड़ दिया, इस तरह से करना है।
सातवां लिया, फिर आठवें को छोड़ दिया। टोटल चार वायर आ गई। यानी कि आपको ऐसे नहीं करना नंबर वाइज से बस चार ले लेने हैं या फिर आगे चार छोड़ दें, ऐसे नहीं करना है, वो गलत हो जाएगा। एक को छोड़ के, एक को छोड़ के, एक को छोड़ के, इस तरह से, ठीक है। अब हमने ये जो चार वायर जो छोड़े थे, अब इन्हें नीचे की तरफ ले जाकर जो कि टच ना हो, यहाँ पे हम टेप से इसे कवर कर देंगे, यानी कि इसे पैक कर देंगे। इनका हमारा कोई काम नहीं है, इधर उधर टच ना हो। टेप वैसे मैंने मार दिया, अब ये चारों वायर देखिए नंबर वाइज से मैंने कर दिए। अब हमारे टोटल चार वायर बचे, पहला, तीसरा, फिर पांचवा, फिर छठा, वो सातवां, ठीक है। वैसे अब हमारे टोटल ये चार वायर आ गए। अब चार वायर इन रूटरी में कैसे करने, इसका जो बारीक वाला पिन होता है दोस्तों वो होता है, यानी कि रोटरी को ये बताता है कि इधर पे one step two step. Guys ये वाली जो रोटरी होती है ना तो ये ऑफ होती है और ना ये कहीं पे रुकती है। तो गाइस ये फ्री चलती है। आप जिधर से भी काउंट करना चाहो तो, अगर आप नीचे पिन से इधर काउंट करना चाहो तो एक दो तीन चार इस तरह से नंबर वाइज से कर दो। अगर आप ऊपर वाली से काउंट करना चाहो तो ऊपर वाली से ही नंबर वाइज से काउंट कर दो, तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले इन्हें करने से पहले मैं जब मेन लीड के वायर जोड़ लेता हूँ, मेन लीड में देखिए दो वायर होती हैं इसमें, एक पॉजिटिव एक निगेटिव, यानी कि यानी कि ठंडा गर्म मान लो तो। पर हमेशा इसमें दोस्तों दो वायर आएंगी। अब दो वायर में करना क्या है, जिसमें रेड वाला वायर है वो हमेशा आपको चटकनी में ही लगाना है, जो पीछे की तरफ चटकनी है। इसमें स्विच भी गाइस वर्क में नहीं था, अब हम इसको वर्क में लाएंगे, यानी कि जो इसका स्विच है पीछे का ऑन ऑफ वाला वो भी काम में नहीं था, अब यानी कि डायरेक्ट कर रखा था, तो हम इसको इसको भी चालू करेंगे। गाइस इसमें जब ये लगा हुआ है तो चालू कर दीजिए। गाइस इस फिलहाल मेरे पास देखिए इंडिकेटर नहीं है, इंडिकेटर के मैं कनेक्शन वगैरह नहीं करूँ, इंडिकेटर कनेक्शन नॉर्मल है, जहाँ से मेन लाइन आ रही है वहीं आपको उसके तार जोड़ देने हैं। इंडिकेटर का यही काम है बस। अब जो हमारे दोस्तों इसकी मेन लीड का एक वायर है, आपको चटकनी के कोई से भी पिन में जोड़ देना है। वैसे तो गाइस बीच वाली पिन में जुड़ती है, क्योंकि इनपुट जो इसकी होती है बीच वाली होती है, और जो हमारा लोड होता है वो या तो नीचे या फिर ऊपर, बीच वाली पे हमारा लोड नहीं होता। तो गाइस बीच वाली में हमने चटकनी में जोड़ दिया। अब जो नीचे वाली पिन है हमारी लोड की पिन है, जो लोड की पिन है इसमें कौन सा वायर लगाएंगे जब मैं बताता हूँ। देखिए हमारा ये तो डीसी वाला तो सही है, अभी हमारे देखिए मेन लीड का एक वायर इसमें लग चुका है, ठीक है। यहाँ से अब हम जो एक वायर उठाएंगे वो लगाएंगे रोटरी के कॉमन पिन पे। अब कॉमन पिन है ये देखिएगा इसमें एक अलग है, जो सबसे इसमें पिन अलग ही होगी, मतलब बिल्कुल अलग ही होगी लाइन से, तो वो कॉमन पिन होती है गाइस, ठीक है। ये चीज़ आप देख लोगे जब आप लेकर आओगे रोटरी या आपके सामने आएगा, वो बिल्कुल अलग ही होती है। तो इसमें से हमने एक वायर कनेक्ट किया, जो हम इसमें कॉमन वायर में से एक कनेक्ट करेंगे वो हम लगानी है हमारी चटकनी पे, जो इसका स्विच है ऑन ऑफ वाला स्विच है, ठीक है गाइज। इस पर हम लगा देंगे जो हमारा एक पॉइंट खाली बचा हुआ है, ठीक है। इसको लगा देते हैं, कस देते हैं, फिर ज़रा मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए गाइस ये लग चुका है।
ठीक है, अब हमें करना क्या है, अब हमारा बचा ये वाला एक वायर। ये वाला वायर हमने हटा लिया था फ़िलहाल क्योंकि ये गलत तरीके से लगा था। जो अब इसका लास्ट वाला वायर है कॉमन यानी कि माइनस वाला, यानी ग्राउंड जो बोल देते हैं इसे, या माइनस वाले बोल देते हैं, तो ये वाला हमें इसे लास्ट वाले वायर में लगा दिया। इसको टेप मार के नीचे की तरफ छोड़ देंगे क्योंकि इसका अब काम नहीं है। ठीक है गाइज, ये सब यहाँ तक आप समझ में आ गया, क्लियर आ गया। अब हमारे टोटल गाइस ये बचे हैं हमारे चार वायर। अब इन्हें हम रोटरी में कैसे कनेक्ट करेंगे ज़रा मैं समझाते थे। देखिए जहाँ पे हमारा मेन वाला, देखिए वन बाय वन इसे इधर से काउंट करना है, जिधर आपको एक वायर बारीक वाला हुआ है, इधर से मेन लाइन वाला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरह से ये हो गए काउंट। अब हमें जो सबसे पहला तार है ये वाला, इसको रोटरी के सबसे नीचे की तरफ लगा देना है, या आप ऊपर की तरफ से लगा दो तो नंबर वाइज से ही करनी है, कोई दिक्कत नहीं है गाइस ये, क्योंकि रुकती नहीं है रोटरी में, इसलिए कह रहा हूँ किधर से भी कर दो पर नंबर वाइज से कर दो। ठीक है सब इसमें चार पिनें बची हैं, एक लास्ट वाली ये है, सेकंड ये, थर्ड ये, फोर्थ ये, ठीक है, इस तरह से काउंट है। तो हम पहले वाले इसी में ही लगाएंगे वायर। तो यहाँ पे इसमें पेच में इस तरह से आपको वायर हल्का सा ऐठा मार देना, फिर पेच में ढीला है इस तरह से लगाना है, पेच में ढीला आना चाहिए, टाइट ना हो, अन्यथा वो लपेटे लपेटे जाएगा अपने साथ ही जब आप कसोगे पेच। तो इस तरह से आपको पेच कस देना है, टाइट कस देना है। तो गाइस पिन नंबर वन लग गया ये। अब सेकंड आता है हमारा गाइस ये वाला वायर, सेकंड, इसको सेकंड को जस्ट इसके ऊपर वाली पिन पे लगा देंगे, जो इसके अगले वाली पिन है यानी कि, ठीक है गाइस सेकंड वाली पिन पे इसको लगा देते हैं। इसको यहाँ पे खोल लेते हैं इसके पेच, और ये सेकंड वाला भी इस, इसी तरह से लगाना है। पेच में जो है ना ये आपका वायर ढीला आना चाहिए, बिल्कुल कस के ना लगाएं। उसमें क्या होगा, जब आप पेचकस से जो कसोगे ना इसको वायर को, तो उसमें आपके साथ तार, तार के साथ घूमता घूमता चला जाएगा और तार टूट जाएगा। तो ऐसा ना करें, पेच के साथ ढीला रखना है वायर, और जब आप कस दो लास्ट में जब टाइट कस देना है, ठीक है। तो गाइस देखिए हमने ये वाला दूसरा भी कस दिया। अब आई है तीसरे नंबर की बारी, तो तीसरे नंबर अगले वाले तीसरे वाली पिन पे लगाएंगे। गाइस कोई बात नहीं है, अगर वो आप ऊपरले वाले पे फर्स्ट लगाना चाहते हो, अगले वाले पे सेकंड और थर्ड वाले पे उसे नीचे, तो कोई बात नहीं, नंबर वाइज से लगा दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है गाइस। अब लास्ट वाली बचा है, लास्ट वाला चौथी पिन पे हम लगा देंगे। और हमारा यहाँ पे ये इसके जो वायर थे ये रोटरी के, ये कनेक्शन हो चुके हैं। तो रोटरी के कनेक्शन तो आपको सिंपल समझ में आ ही गए गाइस, इस तरह से करने हैं आपको, नंबर वाइज मतलब लाइन से करने हैं आपको। ऐसा नहीं कि आपने चौथे की जगह तीसरा लगा रखा, दूसरे की जगह पहला लगा रखा, ऐसा नहीं करना, नंबर वाइज से। तो गाइस डीसी वाले वायर तो देख सकते हो यहाँ पे हमारे लगे हुए हैं, कोई कुछ नहीं करना है, कोई सा कोई सा वायर में भी लगा दीजिए, पर लेकिन जो डायोड का पॉजिटिव तरफ रहेगा वो मीटर की तरफ होना चाहिए, और मीटर से जो निकल के जाएगा वो हमारा पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है गाइस, ये चीज़ समझ गए। और जो एक ट्रांसफार्मर में से जो दूसरा वायर आता है सेकेंडरी का, वो हमें डायरेक्ट करना है, वो हमारा माइनस का होता है। और जो गाइस इसमें डायोड लगे हैं छः एम्पियर के लगे हुए हैं, छः एम्पियर के तीन। आप यहाँ पे ट्रांसफार्मर के हिसाब से चार भी लगा सकते हो, पाँच भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। गाइस ये ट्रांसफार्मर चार नंबर डेढ़ इंची में है, चार नंबर को जो इन्वर्टर वाली कोर होती है। तो गाइस ये अभी हमारे स्टेप देखिए, वो सॉरी चार्जर ऑन हो चुका है, बैटरी चार्जर। अब मैं ज़रा आपको इसको वोल्टेज चेक करके दिखाऊँ। देखिए दोस्तों, अगर हम इसकी हम डीसी में वोल्टेज चेक करते हैं तो इसकी छः से सात वोल्टेज ही दिखाएगा, पर लेकिन ये बैटरी को फिर भी चार्ज कर देता है। ऐसा क्यों, मैं ज़रा आपको दिखाता हूँ गाइस। अगर फिर भी ये प्रॉब्लम कर जाते हैं चार्जिंग में, फिर मैं अगर दोस्तों इसकी वोल्टेज बढ़ानी है, बिल्कुल प्रॉपर करनी है, जो कि वोल्टेज हमारी बैटरी को चाहिए, तो मैं भी बताऊंगा आपको, करके दिखाऊंगा। मेन चीज़ ये है, आप कर को दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे पूरी वोल्टेज है, दिखाता हूँ मैं। देखिए मेरी दुकान के अंदर गाइस ऐसा नहीं है कि वोल्टेज कम आ रही है। आप सोच रहे होंगे कि वोल्टेज कम है सर आपके यहाँ पे, इसलिए वोल्टेज कम है। तो आप कभी भी कोई भी चार्जर लेना उसकी वोल्टेज चेक करना मल्टीमीटर इतनी दिखाएगा, पाँच, साढ़े पाँच या छः या सात दिखा देगा लास्ट, इससे ज़्यादा नहीं दिखाने का डीसी पे सेट करने पे। अब देखिए गाइस रोटरी काम कर रही है या मंदी भी कर रही है, तेज़ भी कर रही है। कभी साढ़े चार है, कभी साढ़े पाँच है, कभी पाँच है। देखिए मैं मंदी कर रहा हूँ तो मंदी हो रही है, तेज़ कर रहा हूँ तो तेज़ हो रही है। आप मीटर की तरफ देख सकते हो, यानी कि प्रॉपर हमारा काम हो रहा है। तो रोटरी तो गाइस हमारी वर्क करने लगी है। अब मैं ज़रा आपको इसकी वोल्टेज प्रॉपर करने का तरीका बताता हूँ। मतलब जैसे कि अगर आपको मीटर से चेक करो तो इसकी साढ़े बारह, साढ़े तेरह, यानी चौदह पॉइंट चार से ऊपर ऊपर होनी चाहिए बैटरी हमारी, जब भी चार्जिंग मोड पे अच्छे से जाती है। अब इसको पूरी कैसे करनी है मैं बताता हूँ ज़रा अभी। देखिए फ़िलहाल तो रोटी हमारी वर्क कर रही है, मंदी भी कर रही है, तेज़ भी कर रही है, क्योंकि गाइस ये फ्री होती है, ये चारों तरफ घूमे घूमे चली जाती है। तो गाइस रोटी तो वर्क ओके हो चुका है। अब इसकी देखिए मैं बताता हूँ। देखिए मैंने कैपेसिटर का डिब्बा लिया, मेरे पास कैपेसिटर है यहाँ पे। आपको 25 वोल्ट का कोई भी कैपेसिटर लेना, देखिए यहाँ पे 25 वोल्ट 220 में का लिया मैंने, उसमें दो वायर कनेक्ट कर ली, ठीक है। अब मैं ज़रा आपको पहले वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ और फिर इसको लगाने के बाद चेक करके दिखाता हूँ। देखिएगा इसमें अगर सही से वहाँ पे तार लगाता हूँ, देखिए यहाँ पे पाँच पॉइंट इक्यावन बावन तिरपन के आसपास हमें वोल्टेज मिल रही है, ठीक है। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट सीधा आपको कैपेसिटर इसमें कनेक्ट करके दिखाता हूँ। गाइस इससे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। आप सोचोगे दोस्तों इससे आपको मतलब इसमें वोल्टेज वीक पड़ जाएगी या आपका कैपेसिटर फुल जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। और आप सोचने लगोगे कि सर ऐसा क्या, आप तो बैटरी में लगाते ही वोल्टेज पूरे हो जाएंगे, कैपेसिटर की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ आप मन से निकाल दीजिए। चवालीस चालीस एम्पलीफायर से आप कभी कैपेसिटर को रिमूव करके देखिए, जब पता लग जाएगा। तो जो मैं कर रहा हूँ आप इस चीज़ को कर, ज़रूर करके देखिए। यहाँ पे कैपेसिटर 25 वोल्ट का ही लगाना है आपको, इससे कम नहीं लगाना, इससे ज़्यादा भी नहीं लगाना है। म्यू एफ आप कितने भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमें पैरेलल में लगाना है, प्लस का प्लस के साथ, माइनस का माइनस के साथ। अब मैं वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ, देखिए आपको।
देखिए देखिए गाइस यहाँ पे बारह पॉइंट पचानवे सत्तानवे वोल्टेज तेरह के आसपास वोल्टेज मिल रही है। अगर मैं रोटरी से इसे बढ़ा दूंगा ना तो चौदह चौदह साढ़े चौदह वोल्टेज हो जाएगी, क्योंकि जो कि हमारी बैटरी के लिए बिल्कुल करेक्ट वोल्टेज है। तो गाइस इसी तरह से आप भी आ, काम कर सकते हो। ये कैपेसिटर में लगा के छोड़ दीजिए, बिल्कुल करेक्ट वोल्टेज बनेगी, बहुत बढ़िया वोल्टेज बनेगी। अब मैं ज़रा आपको इसका एम्पियर भी चेक करके दिखाता हूँ गाइस, यानी कि मैं एक बार ज़रा इसको, मेरे पास यहाँ पे फ़िलहाल बैटरी तो अभी अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो नीचे लगी हुई है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे देखिए चिमटी से आपको टच करके दिखाता हूँ। एम्पियर मीटर की तरफ देखिए, अब एम्पियर मीटर की सुई उठेगी अगर मैं टच करता हूँ, स्पार्क भी होती है। देखिए ये देखिए गाइस, देखिए मीटर की पिन सुई जो है घनघना रही है। मैं देखिए स्पार्क भी हो रही है अगर मैं चिमटी टच कर रहा हूँ तो। गाइस देखिए तो वर्क हमारा प्रॉपर कर चुका है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, इसको कवर लगा के पैक करके दे देंगे कस्टमर को, तो ये कंप्लीट है। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।